Hi guys, this is Priyanka Gupta, your law of attraction coach, mentor and Reiki master. और आज के वीडियो में हम जानेंगे कि LOA OF ATTRACTION क्या है। जो लोग भी नए हैं LOA OF ATTRACTION के बारे में, उनके दिमाग में बहुत सारे मिसकंसेप्शंस और मिथ होते हैं। आज मैं सारी चीज़ों को एक साथ लाऊंगी, स्टेप बाय स्टेप आपके सामने शेयर करूंगी, ताकि नए साल में आप इनका यूज़ करके अपनी लाइफ को चेंज कर सकें। और इसके साथ ही आपके दिमाग में जो शंकाएं होंगी कि LOA OF ATTRACTION काम करता है नहीं करता, LOA OF ATTRACTION के साथ क्या फॉलो करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो आज के वीडियो में आपके इन्हीं सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। सो वीडियो को, चैनल को पक्का सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये जो वीडियो है ये आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख देगा अगर आपने इन स्टेप्स को समझ लिया और स्टेप बाय स्टेप आप सक्सेस की सीढ़ी पर चढ़ते जाएंगे। So let's get into the video. दोस्तों, पहला जो स्टेप है ना LOA OF ATTRACTION का, वो है इंटेंस डिज़ायर। यानी आपके भीतर तीव्र इच्छा होनी चाहिए किसी चीज़ को पाने की। देखिए, डिज़ायर तो सबके भीतर होती है, लेकिन कैसी होती है? किसी की धीमी होती है, मध्यम होती है, फीकी होती है, किसी की तीव्र डिज़ायर होती है। हर एक की डिज़ायर भी अलग-अलग लेवल पे होती है। जैसे कुछ लोग कहते हैं कि मैम जब आपका वीडियो देखते हैं तो हम बहुत मोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन अगले दिन फिर से हम वही निगेटिव थॉट सोचने लगते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी जो अपने जीवन में बदलाव की इच्छा है वो तीव्र नहीं है, वो धीमी धीमी है। वो समझ लीजिए ऐसी मोमबत्ती है जो फीकी फीकी जल रही है, धीमी धीमी जल रही है, जो बुझ भी नहीं रही है लेकिन ठीक से जल भी नहीं रही है। तो क्या होता है, आपके भीतर इंटेंस डिज़ायर होनी चाहिए। और अगर आप किसी भी सक्सेसफुल इंसान की ज़िंदगी को उठा कर देखेंगे ना, उनकी ज़िंदगी की किताब के पन्नों को पलट कर देखेंगे ना, तो आपको पता चलेगा कि उनके भीतर वो जो डिज़ायर थी सक्सेसफुल होने की, वो किसी और डिज़ायर से बड़ी थी। इसीलिए दोस्तों उन्हें सिर्फ अपना गोल दिखता था, चाहे कितनी भी बाधाएं आए, चाहे कितनी भी समस्याएं आए, वो हार नहीं मानते थे। तैराकी के अंदर आठ गोल्ड मेडल जीतने वाले माइकल फेल्प्स जब आठवें गोल्ड मेडल के लिए ओलंपिक की प्रैक्टिस कर रहे थे तो उनका हाथ टूट गया था। डॉक्टरों ने कह दिया था कि तुम ओलंपिक में अगले साल पार्ट नहीं लो, वरना तुम कभी तैराकी नहीं कर पाओगे। उस बंदे ने हार नहीं मानी, उसने तैराकी की। कैसे की? पैरों से की। उन्होंने पैरों से तैरने की प्रैक्टिस की। और दोस्तों मज़े की बात यह है कि जब अगला ओलंपिक आया तो वो बिल्कुल ठीक हो चुके थे। और हाथों के साथ साथ पैरों की तैराकी में ट्रेंड होने की वजह से उनकी स्पीड उनके कॉम्पिटिटिव से कहीं ज़्यादा थी, जिसकी वजह से वो आठवां गोल्ड मेडल बड़ी ही आसानी से जीत सके। तो इसे कहते हैं तीव्र डिज़ायर। अगर उनकी जगह कोई और व्यक्ति होता तो हार मानकर बैठ जाता, अब मेरी ज़िंदगी में कोई परिवर्तन नहीं हो सकता।
लेकिन सक्सेसफुल लोग आपसे कैसे डिफरेंट हैं? क्योंकि वो ठान लेते हैं कि अगर मुझे ये सक्सेस चाहिए, अगर मेरा ये गोल है, मुझे इसे अचीव करना है, तो इसके लिए फिर मुझे जो भी करना पड़े मैं उसको करने के लिए तैयार हूँ। क्योंकि दोस्तों हर चीज़ का एक प्राइस आपको पे करना पड़ता है। अगर आप हेल्थी होना चाहते हैं तो आपको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, योगा करना पड़ेगा। उसी तरह से अगर आप किसी एग्ज़ाम में सक्सेस पाना चाहते हैं तो आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो ये चीज़ आपको LOA OF ATTRACTION का पहला स्टेप समझाती है। दूसरा स्टेप क्या है दोस्तों? दूसरा स्टेप है अपना बेस्ट वर्जन बनना, अपना अपडेटेड वर्जन बनना। दोस्तों हमारा गोल ये है कि हम हर महीने एक लाख रुपए कमाएंगे। हम्म अब कुछ लोग क्या होते हैं, उन्होंने ये गोल अपना लिया, अब वो सोचते हैं कि साम दाम दंड भेद से ये कार्य करेंगे, उससे वो गलत रास्ते पर भी जा सकते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो उनको मूर्ख बनाकर उनसे पैसे ऐंठ सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो समझदार व्यक्ति है वो अपने ऊपर काम करेगा, वो अपने ऊपर इन्वेस्ट करेगा। उसे पता है कि वो एक लाख लोग जो है उसे ऐसे नहीं देंगे, उसकी वैल्यू के लिए देंगे। जब वो अपनी फील्ड में मास्टर हो जाएगा तब लोग खुद ब खुद उसके पास चल के आएंगे, उसे मुंह मांगी रकम देंगे और तब वो एक लाख तो क्या दस लाख रुपए भी बड़े आराम से कमा सकता है। यानी अपनी वैल्यू को बढ़ाना है, अपने आप को अपग्रेड करना है, अपने आप पर इन्वेस्ट करना है, जो कमियां हैं उसे ख़त्म करना है। उसके लिए आपको पढ़ाई करनी होगी, ऐसे MOTIVATIONAL VIDEOS देखने होंगे और अपने ऊपर काम करने के लिए आपको सही मेंटोर्स की ज़रूरत होगी, ताकि आप कोई स्पेसिफिक फील्ड है जिसमें आप जाना चाहते हैं, आप ये देखिए कि उस स्पेसिफिक फील्ड में कैसे लोगों ने उस सक्सेस को हासिल किया, उन्होंने क्या किया, कैसे हाव भाव थे, कैसा ड्रेसअप था, कैसा काम करते थे, उन सारी चीज़ों पर स्टेप बाय स्टेप काम करिए। आप एक दिन में ही वन टू टेन पर नहीं पहुंच जाएंगे, लेकिन एक से दो पे जाइए, दूसरी से तीसरी सीढ़ी पे जाइए और इस तरीके से आप दसवीं सीढ़ी पर जाइए। जब आप दसवीं सीढ़ी पर पहुंच जाएंगे ना दोस्तों, तो आपके पास खुद ब खुद लोग आएंगे जो आपको पैसे देंगे। सो आपको हमेशा एक लर्नर बनना है और अपने आप को अपग्रेड करना है। कभी भी दिमाग में ये कॉन्सेप्ट मत लाइए कि अब मुझे कुछ सीखने की ज़रूरत है, मैं सब कुछ जानता हूँ। जीवन इन्फिनिट और अनंत है। और जीवन में आप हमेशा सीखते जाओ, सीखते जाओ, हर दिन कुछ नया है, कोई नई बात सीखने की है, कोई नया कुछ सीखने को है, तो सीखिए और आगे बढ़िए और अपने आप को अपग्रेड करते करते आप लाइफ में अपडेट होते रहिए और फिर देखिए कि आपकी सक्सेस आपके पास खुद चल कर आए। दूसरा जो स्टेप है ना दोस्तों, वो है ऑटो सजेशन। जब आप सक्सेस की राह पर जा रहे हैं ना, तो आपको हमेशा अपने आप को झकझोरना होगा, खुद को याद दिलाना होगा कि जागो, उठो, तुम्हारा ये गोल है, तुम्हें फिट होना है, तुम्हें बॉडी बिल्डिंग करनी है, तुम्हें एक्टर बनना है, तुम्हें इंजीनियर बनना है, उठो, तो कैसे आप ऑटो सजेशन देंगे? आप खुद को अफर्म करेंगे कि I am a divine soul, I am a powerful soul, I am fit and completely healthy, I love myself. और इससे रिलेटेड जो भी अफर्मेशंस हैं आप खुद अपनी भाषा में बनाओ, जो आपको सबसे ज़्यादा क्लिक करते हैं, सबसे ज़्यादा पसंद आते हैं, आप उन अफर्मेशंस का यूज़ करो और अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करो। अफर्मेशंस हमेशा छोटे होने चाहिए, पॉजिटिव सेंटेंसेस होने चाहिए और प्रेजेंट टेंस में होने चाहिए। यानी I am so happy and grateful that I am a successful software engineer now. और आपको ग्रेटिट्यूड से शुरू करना चाहिए, क्योंकि जब आप किसी चीज़ के लिए धन्यवाद करते हैं ना, तो यूनिवर्स को ऐसा लगता है कि आप वो चीज़ रिसीव कर चुके हैं। जब आपको कोई कुछ देता है तभी तो आप धन्यवाद करते हैं ना। सो यहाँ पर हम अपने दिमाग को और यूनिवर्स को ट्रिक करने के लिए पहले ही यूनिवर्स को धन्यवाद दे देंगे कि आपने मुझे वो चीज़ दे दी। और मेरे साथ हमेशा यह हैक काम करता है कि जिस चीज़ के लिए भी मैं धन्यवाद कर देती हूँ वो चीज़ मुझे बड़े आराम से मिल जाती है। इनफैक्ट मैं उसके बारे में सोचती भी नहीं, फिर भी वो चीज़ मुझे मिल जाती है। सो कितना जादुई है ना दोस्तों। अब इस टॉपिक के तीन चार और स्टेप्स हैं जिनको हम अगले वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे, तो इसका सेकंड पार्ट देखना बिल्कुल ना भूलें। आज के वीडियो में इतना ही। नमस्ते।